Hi guys, welcome to study couch. तो आज हम बात करेंगे China के बारे में कि किस तरीके से China को गवर्न किया जाता है या फिर किस तरीके से चाइनीज गवर्नमेंट वर्क करती है। तो China में बेसिकली एक सिंगल पार्टी का सिस्टम है, जिसका मतलब वहाँ पे एक सिंगल पार्टी जिसका नाम कम्युनिस्ट chinese party है उसके द्वारा रूल किया जाता है, गवर्न किया जाता है। चाहे वो कोई भी लेजिस्लेटिव डिसीजन हो गया, एग्जीक्यूटिव डिसीजन हो गया, मिलिट्री को लेकर डिसीजन हो गया, जुडिशियल डिसीजन हो गया, सबका जो मेन कंट्रोल है वो चाइनीज Communist Party के हाथ में होता है। और इसके जो मेन general secretary होते हैं वो China या फिर जिसको पीआरसी यानी पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China बोलते हैं उसके प्रेसिडेंट होते हैं। इस वजह से जो चाइनीज प्रेसिडेंट है वो China का सबसे ज़्यादा पावरफुल पर्सन कंसिडर किया जाता है। उसके अलावा जैसे सेंट्रल कमिटीज जो होती हैं उन सबके general secretary के रूप में भी China के जो प्रेसिडेंट है वो वर्क करते हैं। उसके अलावा चाइनीज मिलिट्री कमीशन जिसके द्वारा China की जो मिलिट्री है उसको गवर्न किया जाता है, उसके चेयरमैन जो होता है वो China के प्रेसिडेंट होते हैं। इस वजह से China की जो पूरी मिलिट्री है उसको कंट्रोल करने का जो मेन काम है वो उनके प्रेसिडेंट के हाथ में होता है। और जैसे इंडिया में पार्लियामेंट या संसद होता है वैसे ही China में एक होती है जिसको कि नेशनल पीपल्स कांग्रेस बोलते हैं, जो कि वहाँ का सबसे बड़ा ऑर्गन है, जिसके द्वारा वहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, जो भी बेसिक लॉज हैं, इलेक्शंस हो गए, या फिर जो बाकी गवर्नमेंट के ऑर्गन्स हैं, बाकी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, उन सब के ऑफिशियल्स को सुपरवाइज करना है, तो उस सब का काम जो है वो नेशनल पीपल्स कांग्रेस के द्वारा किया जाता है, जो कि साल में एक बार दो वीक के लिए मार्च मंथ में मिलती है। और इसके पास में एक परमानेंट लेजिस्लेटिव बॉडी भी है जिसको कि एनपीसी Standing Committee के नाम से जाना जाता है, जो सबसे पावरफुल होती है। इसमें टोटल सात है। इसमें बेसिकली होता है क्या है, पाँच से नौ की इसकी रेंज होती है मेंबर्स की, बट अभी करंटली इसमें सात मेंबर्स हैं, जिसको यहाँ पे Politburo Standing Committee के नाम से जाना जाता है, जिसका फुल फॉर्म यहाँ पे पॉलिटिकल ब्यूरो होता है। और इसके मेन सेंटर में China का प्रेसिडेंट होता है। इसके द्वारा जैसे जो भी नेशनल लेजिस्लेशंस हैं या फिर कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ चेंजेस करने हैं, लॉज में कुछ चेंजेस करने हैं या फिर कॉन्स्टिट्यूशन का रिव्यू करना है, वो सारे काम जो है इन सारी मेंबर्स के द्वारा जो पॉलिट ब्यूरो के स्टैंडिंग कमेटी है इसके द्वारा किए जाते हैं। मतलब जो भी मेजर डिसीजन China में लिए जाते हैं वो सब इस कमेटी के द्वारा लिए जाते हैं। और इन सब के अलावा एक स्टेट काउंसिल भी होती है, जैसे कि इंडिया का जो पार्लियामेंट है वो बाई कैमरल लेजिस्लेचर, जिसका मतलब वहाँ पे दो हाउसेज होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। वैसे ही जो China है वहाँ का जो नेशनल पीपल्स कांग्रेस है वो एक यूनी कैमरल लेजिस्लेचर है, जिसका मतलब वहाँ पे एक ही हाउस होता है जिसको कि स्टेट काउंसिल बोला जाता है और जिसको हेड किया जाता है प्रीमियर के द्वारा, उसको इनफॉर्मली प्राइम मिनिस्टर के नाम से भी रेफर किया जाता है। यहाँ पे जो प्रीमियर है इनका अपॉइंटमेंट जो है सोलली जो है जो China के प्रेसिडेंट है उनके द्वारा किया जाता है। और जो स्टेट काउंसिल है जिसको कि सेंट्रल पीपल्स गवर्नमेंट के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ पे इसको हेड करने का जो काम है वो प्रीमियर का होता है। और उसके साथ साथ यहाँ पे और भी कई सारे जैसे कि वाइस प्रीमियर्स हो गए या फिर पांच स्टेट काउंसलर्स होते हैं, सेक्रेटरी जनरल्स होते हैं, छब्बीस यहाँ पे मिनिस्टर और बाकी अदर कैबिनेट लेवल के मिनिस्टर्स होते हैं, उन सब के द्वारा स्टेट काउंसिल को हेड किया जाता है, जिसका मतलब यहाँ पे हम ऐसे समझ सकते हैं कि इंटरनल गवर्नमेंट जो है उसको हेड करने का जो काम है वो प्रीमियर का होता है। बट जो एक्सटर्नल गवर्नमेंट है, मतलब जो फॉरेन अफेयर से रिलेटेड गवर्नमेंट है, बाकी कंट्रीज के साथ में जो डील करती है, उसको गवर्न करने का, उसको लीड करने का जो काम है वो प्रेसिडेंट यानी कि xi jinping के द्वारा किया जाता है। तो कुछ इस तरीके से ही China की गवर्नमेंट इंटरनली और एक्सटर्नली वर्क करती है।